सुधीर गुपता का नाम आज बहुत ज़्यादा चर्चा में उसके पीशे की बज़ए है कि सुधीर गुपता अब एक नया केजरी वाल यानि पल्टी बाज बनता हुआ दिखाई दे रहा है इस व्यक्ति ने 22 अगस्त को कई सारे बाते कही थी और उन्हें एक बड़ी बात ये थी कि सुषान सिंग राजपूत की मौत के बाद जो आटोपसी यानि पोस्ट मॉटम हुआ है उसमें बहुत सारा लोचा है बहुत सारा घपला है तमाम चीज़े छुपाई गई है और गलत तरीके से पोस्ट मॉटम करके इस पूरे मामने को दवाने की कोसिस की गई है यहां पर वीडियोग्राफी नहीं है बिसरा की बहुत ज्यादा ठीक लेवल का सेंपल नहीं लिए गया है बिसरा का जो सेंपल लिया गया था वो बहुत थोड़ा था इसके आदार पर इतनी जल्दी नेर नहीं लिया जा सकता है ऐसी बात है कही थी डाक्टर सुधीर और उसने कुछ चैनलों के साथ मिलकर इस तरीके की बात उठाने की कोशिस की कि सुषान सिंग राजपूत की हत्या नहीं हुई थी बलके आत्मत्या की थी हलाकि उसने इस परश तोर पर आत्मत्या का सब दिस्तमाल नहीं किया था लेकिन ये कहा था कि बॉड़ी के ऊपर को इतना नीचे था उस छट से उन दोनों के बीच में इतना ज्यादा गैप नहीं था कि सुसान सिंग राजपूर जैसा लंबा विक्ति लटक कर खुद को अपने आपको मौत के गले लगा लेकिन जिस तरीके से दूसरी कहानी इसमें थी जिसको लेकर तमाम लोग सवाल उठा रहे थे कि अगर उन्हें नसा दिया गया होगा उससे पहले सीवीडी ओयल या इसी तरीके का कोई नसा देने के बाद उन्हें अगर इस तरीके से लटका दिया गया होगा तो जरूर उनकी इस तरीके से मौत हो सकती है और शीवयाई भी इसी एंगल से जाश करती हुई उतारा गया लेकिन जिस तरीके से सुधीर गुपता अब उन तमाम अफवात अंत्र के लोगों के साथ में मारा सरकार के साथ में सिफ सेना के साथ में नसीपी कॉंग्रेस के साथ में मुंबवी पुलिस के साथ में सुर मिलाता हुआ दिखा उसके बाद अब उसके चरित्र पर सवाल उटने लगे और लोग पिछले त्यास को खगानने लगे तो पता चला ये सुधीर गुपता नाम का जो व्यक्ति है ये पल्टी वाजी का बहुत बड़ा मास्टर है और ऐसा लगता है कि केजरी वाल ने पल्टी मारने का काम सुधीर गुपता से ही सीखा है क्योंकि जो लोग हैं उनका बहुत अच्छे तरीके से फॉलो करता है सुधीर गुपता कई मामलों की जाज कर चुका है लेकिन हर मामले में वो अधिकारिक एजेंसी की जाज के दोरान ही अधिकारिक एजेंसी के बयान से पहले ही इस तरीके की बात है करता है और जिन से बाद में व बहुत जादा सौक है और कुछ लोग तो ये कहते हैं कि ये नेता बनने का सौक रखता है और इसी वज़े से ये बार-बार बयान देकर अपने आप को सुर्खियों में रखना चाहता है लेकिन कई बार इस तरीके से सुर्खियों में रहने की जो आदत है वो गले की फास बन और ऐसा लगता है कि सुधीर गुपता ने अब जो अपनी भूमिका निवाई है उसके बाद पूरे देश में इसकी आलोचना हो रही है और लोग सवाल उठा रहे हैं कि क्या सुधीर गुपता को आज तक या दूसरे चैनलों से मोटी रकम मिली थी क्या सुधीर गुपता क कुछ सिबसे ना एंसीपी और कॉंग्रेस की तरफ से ऐसा कुछ कहा गया था कि अगर तुम इस तरीके का बयान दोगे तो हम बाद में तुम्हें राज्य सभा भेज देंगे यह इस तरीका के दूसरा कोई बड़ा लालस दिया गया था जिसकी बज़े से सुधीर गुपता खुद पहले करीब 15-20 मिनट के इंटरिवू में सवाल उठा चुका था उन्ही सवालों पर परदा गिराने की कोशिश सुधीर गुपता ने क्यों की सुधीर गुपता किसके इसारे पर काम कर रहा था सुधीर गुपता की साथ गाट किसके साथ थी और इसको लेकर जिस तर कर दिया है और उन लोगों को आयना दिखा दिया है जो हमारे उपर सवाल उठा रहे थे हाला कि सुधीर गुपता को अब जवाब तो देना पड़ेगा सी बियाई भी उससे जवाब मांगेगी वहीं दूसी तर स्वास्त्य मंत्रा ले ने भी मन बना लिया है कि सुधीर को 302 के तहर जल्दी से जल्दी मुकद्मा दर्ज कर लेना चाहिए इसकी बज़े पहले से हैं सी बियाई के पास तमाम ऐसे सुभूत है जिनके आदार पर 302 का मुकद्मा दायर किया जा सकता है और यहां अगर कानूनी द्रश्टी से मैं आपको बताऊं तो इस मामले में ज इस तरीके की घपले बाजी उसमें की है तमाम जो सवालाद उस पर उठे हैं वो इस बात के सुभूत है कि वहां पर मुंबई पुलिस के इस तर पर इस पूरे मामले में जिस तरीके की लीपापोती की गई है जिस तरीके की सुभूतों के साथ छेडशार की गई है जिसका इसारा सुधीर गुपता ने भी अपने पहले इंट्रिवू में किया था जब 18 तारिफ को इसको CVI की तरफ से रिक्वेस्ट मिली थी और उसने 22 तारिफ को एक इंट्रिवू दिया था और उसमें कहा था कि हमारे पास तवाम जानकारिया आ रही है तवाम रिपोर्ट आ रही ह उसी तरीके से जिस तरीके से वीडियो ग्रैफी नहीं हुई है जिस तरीके से तमाम दूसरे सुबूत है उनको नश्ट किया गया है जिस तरीके से जो क्राइम सीन था या क्राइम का जो इस्थान था उस पर भी लोगों को आने जाने दिया गया साथ ही साथ जो दूसरी तम मोबाइल नहीं जप्त किये गए जिससे CDR के द्वारा तमाम चीज़ों को जोड़ा जा सकता था तो तमाम सारे सवाल थे तो इन सवालों से तो वो अपरादी नहीं बच पाएंगे सुधीर गुपता हो या दूसरे इसी तरीके के कोई भी अगर कोई ऐसी रायत देता है जो के खलनायक बन चुका है काहाई यह जाता है कि सुधीर गुपता फोरेंसिक डिपार्टमेंट का हैड होने की बज़ए से इसने कई सारे हाई प्रोफाइल मामलों में फोरेंसिक जांच की है जिनमें सुनन्दा पोस्ट करकर भी मामला सामिल है और भी दूसरे जैसे का लाज ज देता है वही इस्ति अब सुधीर गुपता की होती दिख रही है लेकिन इसके सासाथ बहुत सारे तमाम चैनल भी इस पूरे मामले में एक्सपोज हो गए है जो टुकड़े टुकड़े गैंग या फिस तरीके के अपरादी गैंग को बचाने की कोशिस कर रहे थे पहले इस कड़ी में आज तक था एंडी टीवी था लेकिन अब इस कड़ी में जी न्यूज भी जुरता हुआ दिखाई दे रहा है जी न्यूज ये कहता हुआ दिखाई दे रहा है कि जिन लोगों ने सुसान सिंग राजपूत की मौत को हत्या बताने की कोशिस की थी वो मनोहर कानिय सुना रहे थे और सुधीर गुपता ने ये साफ कर दिया है कि ये आत्या नहीं आत्मत्या थी जब के सुधीर गुपता ने बड़ी दारा लगने पर तमाम लोग अब तक आराम से घूम रहे हैं उनको बहुत जल्दी जेल में डाल दिया जाएगा लेकिन इतना निश्चित है कि इतनी आसानी से इन लोगों के मनसूबे पूरे होने बाले नहीं है चाए इसमें आज तक जैसे चैनल खड़े हो, NETV या G News भी उनका साथ देने लगे उसके बाब जो CVI के पास अभी तक जो जानकारिया आई हैं तमाम गवाहों के जो सुबूते सिद्धात पिटानी से लेकर डीरस सिंग जैसे लोग जो सरकारी गवाब बनने की तयारी कर रहे हैं उसके अलावा रिया चक्रवर्ती का जो नसे का कनेक्शन है वो सारी चीजे मिला कर इस केस में अभी भी हत्या के एंगल को जिंदा रखे हुए हैं और इसका इसारा इस करन बंडाली जिन्हों ने याचका लगाई थी वो भी कर रहे हैं कि मेरी भी बात कुछी थी सुदीर गुपता से और डाक्टर सुबरम स्वामी कह चुके हैं कि वो इस बात को लेकर स्वास्ते मंत्याले की स्टेंडिंग कमेटी में भी उठा चुके हैं जिसके वो सदस हैं राज्यस्वा का सदस होने की वैसे और उन्होंने जिस तरीके से 302 का केस दर्ज करने की तरफ CVI को एक इसारा दिया है उससे साफ पता चलता है कि CVI इसकी तयारी कर रही है तो तमाम कोसिस हैं अब इसमें सवाल यह है कि सुदीर गुप्ता को कितनी बड़ी रिस्वत दी गई होगी जिसकी बज़े से उसने इतना बड़ा काम किया जिसकी बज़े से जो जिन चैनलों की TRP एकदम डाउन हो गई थी उनकी TRP को उठाने के लिए उसने एक ऐसी खबर पास की एक ऐसा सिगूफा छोड़ा एक ऐसी अफ़ा फैलाई जिसकी बज़े से ये सारे के सारे चैनल एक दिन के लिए TRP में बापस आ गई थे लेकिन जैसे ही अगले दिन सुधीर गुपता के उस पुराने ओडियो टेप को रिलीज किया रिपब्लिक चैनल ने इन सब चैनलों की पोल खुल गई और पता चल गया है कि सुधीर गुपता पैसे लेकर इस तरीके की अफ़ापूर बाते करता है अब उसके चरित पर सवा उठने लगे हैं और लोग यह कहने लगे हैं कि यह तो केजरिवाल से भी बड़ा पल्टी वाज है जैहिन जैवारत